नमश्कार दोस्तों, बोल्ट स्काय में आपका स्वागत करती हूँ आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एंजाइना पेक्टोरिस के बारे में एंजाइना पेक्टोरिस के रोग में रोगी एठन का श्रिकार हो जाता है इस रोग में शरीर के अंदर खून का संचार कम होनी की बज़ा से रोगी को पूरी तरह ऑक्सीजन नहीं मिल पाता तो चलिए जानते हैं साक्यू प्रेशर पॉइंट के बारे में जिससे आप इससे छुटकारा पास सकते हैं इसे करने के लिए सबसे पहले अपने दाई हाथ के अंगूठे के नीचे दबाएं इस पॉइंट को 5 मिनिट तक दबाएं उसके बाद अपनी छाती के पास इस जगा दबाएं इस प्रक्रिया को 5 से 10 मिनिट के लिए सुभा और शाम में करें इस रोग की शुरवात में रोगी की छाती के बीचों बीच में तेज दर्द होता है, खास्तोर पर इस तरह का दर्द व्यायाम के बाद ही होता है, कभी-कभी ये दर्द जबड़ी और बाहं के उपरी भाग में भी चला जाता है, इस रोग में रोगी को काफी घुटन महसूस होती है इस रोग के होनी पर सबसे पहले रोगी को अपने ब्लड प्रेशर की जांच करा ली निशाहिए अगर ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ हो तो उसे कंट्रोल करने की कोशिश करें जब रोगी के शरीर में धहमनिया एकदम सक्थ हो जाती है तब ये रोग पैता होता है इ जल्द ही लोटेंगे एक नए आक्यू प्रेशर पॉइंट के साथ तब तक के लिए देखते रहिए बोल्स का आए